नमस्कार, doctor Anita Mathur, Babu Shobharam government arts college Alwar, department of geography. हम बीए पार्ट थर्ड के स्टूडेंट्स के लिए भारत के भूगोल का अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हमने आ, कल का जो अपना चैप्टर था वो हमने आ, हम खनिज संसाधनों के बारे में पढ़ रहे थे और कल हमने लौह अयस्क के बारे में डिटेल में पढ़ा था कि भारत में इसका उत्पादन कहाँ कहाँ होता है और किस किस प्रकार का लोहा भारत में पाया जाता है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ थी तो हमने देखा, साथ ही साथ ये देखा कि किस प्रकार से इसका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाता है। आज हम बात करेंगे मैंगनीज़ की। ये जो मैंगनीज़ है ये ऐसा खनिज है जिसका उपयोग मजबूत और कठोर इस्पात की जो चादरें हैं उनसे लेकर चीनी के बर्तन तक के निर्माण में किया जाता है। मतलब ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट इंडस्ट्रियल मिनरल है ये और इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है। चाहे हमें टैंक बनाने हो, बिजली का सामान बनाना हो, इवन ब्लीचिंग पाउडर, कांच, अलग अलग तरह की दवाइयाँ, सोने के आभूषण, वार्निश, रसायन, सूखी बैटरी, टाइल्स, खाद, मोटर गाड़ियाँ, यान, रेल के डिब्बे, plastic, potassium, even oxygen gas, chlorine gas आदि, इन सब चीज़ों के निर्माण में मैंगनीज़ का यूज़ होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि मैंगनीज़ जो है ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट, बहुत यूज़फुल खनिज है। लेकिन वर्तमान में मैगजीन जो मैंगनीज़ है इसके उत्पादन का लगभग 95% उपयोग तो आ, केवल जो मेटल इंडस्ट्री है उसी में ये कंज्यूम हो जाता है। सबसे बड़ा जो इसका कंज्यूमर है वो ये मेटल इंडस्ट्री है और 95% करीब यही यूज़ हो जाता है। और मैंगनीज़ के मिश्रण से बना हुआ लोहा जो होता है, लोहा इस्पात जो होता है, वो बहुत कठोर, हार्ड और अच्छी क्वालिटी का मजबूत माना जाता है और इसीलिए इसका मिश्रण करके हम कार्बाइन ब्लेड्स और इनका निर्माण करते हैं, जिससे उसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मजबूती आ जाती है और उसकी लाइफ जो है वो बहुत बढ़ जाती है। तो हम ये मान सकते हैं कि बहुत अच्छी प्रकार से, बहुत इम्पॉर्टेंट तरीके से इसका यूज़ जो है वो इंडस्ट्रीज़ में हो रहा है। भारत का अगर हम बात करें, अगर इसके रिजर्व्स की हम बात करते हैं, इसके भंडारों की बात करते हैं, तो लगभग सत्रह करोड़ मैंगनीज टन मैंगनीज के भंडार हमने मान रखे हैं कि भारत में है और इसका जो 90 परसेंट हिस्सा है वो धारवाड़ की चट्टानें जो है वहाँ से प्राप्त होता है। तो भंडार की दृष्टि से अगर भारत को का की बात करें तो जिम्बाब्वे के बाद ये सेकंड नंबर पे आता है। मैंगनीज़ का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जिम्बाब्वे में होता है और उसके बाद सेकंड नंबर पे इंडिया है। और हम अभी जितना निकाल रहे हैं या प्रोड्यूस कर रहे हैं उस दृष्टि से देखें तो भारत को हमने पाँचवें नंबर पे पाया है, उतनी मात्रा में हम यहाँ पर निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर जो मैंगनीज़ अवेलेबल है, ये जो हमें धारवाड़ की चट्टानों पे मैंगनीज़ मिलती है, इसमें लगभग फोर्टी जो फोर्टी परसेंट अंश है वो लौह अंश पाया जाता है, जो साइलोमेलिन, ब्रोनाइट, पायरोलुसाइट, क्रिस्टोमिलन अयस्क के रूप में पाया जाता है। फिर इसको इससे अलग करते हैं हम और भारत में निकलने वाला जो मैंगनीज़ है उसको हम अच्छी क्वालिटी का मैंगनीज़ मानते हैं और अच्छी क्वालिटी में से ज़्यादातर भाग का हम निर्यात भी कर देते हैं, जो बेस्ट क्वालिटी होती है उसका निर्यात भी किया जाता है। और भारत विश्व में उत्पादित कुल मैंगनीज़ का लगभग ट्वेंटी परसेंट प्रोड्यूस करता है, जितना भी वर्ल्ड में यूज़ है उसका ट्वेंटी परसेंट इंडिया में होता है। तो उत्पादन और भंडारण उनकी दृष्टि से महाराष्ट्र में नागपुर, भंडारा, मध्य प्रदेश में बालाघाट, छिंदवाड़ा, ये जो जगह हैं ये अपना बहुत महत्व रखती हैं। और उड़ीसा राज्य में भी इसका अच्छा उत्पादन होता है। इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, गुजरात और कुछ मात्रा में राजस्थान में भी मैंगनीज़ का उत्पादन होता है। तो इसका जो सबसे अधिक बड़ा जो प्रोड्यूसर है दैट इज़ उड़ीसा राज्य जो है, वहाँ पे ये सबसे अधिक मात्रा में होता है। और यहाँ पर भारत का जो टोटल जो इसके रिजर्व्स हैं उसका लगभग ऐसा माना जाता है कि 12 प्रतिशत रिजर्व्स यहाँ पर हैं और 38 परसेंट मैंगनीज़ जो पैदा होता है, जो निकाला जाता है उत्पादन की दृष्टि से, वो उड़ीसा से ही होता है। इस राज्य में जो सुंदरगढ़ का क्षेत्र है वहाँ पर गोंडाइट भंडार जो हैं वो सबसे महत्वपूर्ण है। ये उत्तम श्रेणी के का एक प्रोडक्ट है, अच्छी इसकी क्वालिटी होती है। और यहाँ पर क्योंझर, कालाहाड़ी, कोरापुट, बेलनगिरी, संबलपुर, क्योंझर और धनेकनाल जो क्षेत्र है वहाँ पर इसका अधिकांश उत्पादन किया जाता है। उड़ीसा के बाद हम बात करते हैं महाराष्ट्र राज्य की।
अगर हम उत्पादन और भंडार की दृष्टि से बात करते हैं तो दोनों ही तरीके से ये दूसरे नंबर पे है, परंतु क्वालिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर उड़ीसा के कंपैरिजन में मैंगनीज़ की क्वालिटी थोड़ी सी कम है, उतनी अच्छी किस्म की मैंगनीज़ यहाँ पर नहीं पाई जाती है। और यहाँ पर लगभग भारत का 23 परसेंट मैंगनीज़ का प्रोडक्शन होता है। यहाँ नागपुर, भंडारा और रत्नागिरी ये मेन प्रोड्यूसर्स हैं जहाँ पर मैंगनीज़ का उत्पादन होता है। उसके बाद आता है तीसरे नंबर पे हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश आ, ये जो मध्य प्रदेश वाला क्षेत्र है ये कंपैरेटिवली महाराष्ट्र से लगा हुआ क्षेत्र है और यहाँ पर बालाघाट और छिंदवाड़ा ये क्षेत्र हैं। और बालाघाट में लगभग 10 किलोमीटर की एक पट्टी है और जिसमें 15 मीटर मोटी परत में इस मैग्नीज़ की उपलब्धता है। और बालाघाट इस राज्य में उत्पादन और भंडार दोनों की दृष्टि से मध्य प्रदेश में बालाघाट नंबर वन पे है। इसके अतिरिक्त सिनोई, निमाड़, देवास, धार, मांडला, झबुआ और जबलपुर ये वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर भी मैंगनीज़ का उत्पादन किया जाता है। और भारत के कुल उत्पादन का 20 प्रतिशत ट्वेंटी परसेंट प्रोडक्शन महाराष्ट्र में होता है। और भंडार की दृष्टि से यहाँ पर अच्छी मात्रा में आ, इसके रिजर्व्स पाए जाते हैं, सबसे ज़्यादा रिजर्व्स यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर हम बात करते हैं कर्नाटक की। तो कर्नाटक का हम ये मानते हैं कि कुल मैंगनीज़ का लगभग तेरह प्रतिशत उत्पादन जो है वो कर्नाटक में है। ये चौथे स्थान रखता है। और यहाँ पर भी जो बेल्लारी ज़िला है वो मैंगनीज़ उत्पादन में सबसे पहला स्थान रखता है। इसके अतिरिक्त उत्तरी कन्नड़, शिमोगा, चित्रदुर्ग, टुमकुर, धारवाड़, बेलगांव, चिकमगलूर, बीजापुर ये वो राज वो ये वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर अच्छी मात्रा में मैंगनीज़ का उत्पादन होता है और यहाँ से ये स्टील इंडस्ट्रीज़ को भी बड़ी मात्रा में भेजा जाता है। फिर हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश में लगभग भारत का 4.58 परसेंट उत्पादन जो है वो आंध्र प्रदेश से होता है और यहाँ पे श्रीकाकुलम और विशाखापट्टनम ये इसके प्रमुख प्रोड्यूसर्स हैं। इसके अतिरिक्त कुडप्पा, विजयनगरम, गुंटूर यहाँ पर भी मैंगनीज़ का उत्पादन किया जाता है।
और यहाँ पर श्रीकाकुलम जो है वो सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और यहाँ पर लगभग 480 मीटर लंबी और 50 मीटर चौड़ाई में मैंगनीज़ की एक पट्टी है, जहाँ से अधिकांश मैगजीन मैंगनीज़ का जो खनन होता है वो इसी एरिया से होता है। इसके बाद हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ ज़िले की। तो मध्य प्रदेश का जो बालाघाट क्षेत्र है, बहुत इम्पोर्टेंट क्षेत्र है, उसका जो विस्तार है वो छत्तीसगढ़ के इस क्षेत्र तक पाया जाता है। और यहाँ पर कवर्धा, राजनांदगांव, दुर्ग, बस्तर और कांकट ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर सबसे अच्छी मात्रा में मैंगनीज़ का उत्पादन किया जाता है। एक मैप मैं आपके साथ शेयर करूँगी। इस मैप में आपको ये सारे स्थान बड़ी आसानी से दिख जाएंगे, नज़र आ जाएंगे, तो आप इनकी लोकेशन को देख लीजिए, क्योंकि जब भी एग्ज़ाम में आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे तो बिना मानचित्र के इसके अच्छे नंबर मिलने की आप कभी कल्पना मत करना। किसी भी क्वेश्चन को जब हम अटेम्प्ट करते हैं तो साथ में अगर हमने प्रॉपर मैप नहीं दिया है तो नंबर कम मिलते हैं। और Geography का तो सबसे इम्पोर्टेंट टूल जो होता है वो ये मैप ही होता है। और जो चीज़ हम दस पेज में लिख के नहीं बता सकते हैं वो एक हमारा मैप कह देता है। और एग्जामिनर को भी देखिए ये पता होता है कि मैप कौन स्टूडेंट्स बनाते हैं जिनको वास्तव में हर चीज़ की नॉलेज होती है, इसलिए वो अपने आप ही वहाँ पर अच्छे नंबर आने के चांसेस हो जाते हैं। इसलिए being a student of geography, जहाँ ज़रूरत हो मैप और डायग्राम का प्रयोग आपको ज़रूर करना चाहिए। फिर हम इसके अगले प्रोड्यूसर की बात करें तो उसका नाम आता है गुजरात का। और गुजरात में पंचमहल का जो क्षेत्र है, खेड़ा, बड़मोदरा, बनासकांठा और साबरकांठा, ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पर आ, बहुत ज़्यादा बड़ा प्रोड्यूसर तो ये नहीं है, परंतु ये छठे सातवें नंबर पे आता है। और यहाँ पर कुछ मात्रा में इन सभी डिस्ट्रिक्ट से मैंगनीज़ का उत्पादन किया जाता है। अब हम बात करते हैं राजस्थान की। तो देखिए राजस्थान में भी मैंगनीज़ का उत्पादन होता है, परंतु यहाँ पर पाई जाने वाली मैंगनीज़ मध्यम श्रेणी की होती है, बहुत अच्छी भी नहीं है और बिल्कुल बेकार भी नहीं है, परंतु मध्यम श्रेणी की होती है। और इसका जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है वो बांसवाड़ा ज़िला है, और उसके अतिरिक्त उदयपुर, डूंगरपुर और सिरोही, ये तीन राज्य और हैं और जहाँ पर इसके भंडार हैं और प्रोडक्शन होता है। और अरावली की पहाड़ियों में कई जगह सर्वेक्षण किए गए हैं और इवन अजमेर क्षेत्र के आसपास भी ऐसे अनुमान लगाए जाते हैं कि मैंगनीज़ के अच्छे भंडार होने की संभावना है, परंतु अभी वहाँ पर इसको निकालने का कार्य नहीं किया जा रहा है। अभी वहाँ पर सर्वेक्षण ही किए जा रहे हैं और ये पता किया जा रहा है, जो खेतड़ी का भी रीजन है वहाँ पर भी है, और ये पता किया जा रहा है कि यहाँ से उत्पादन जो होगा तो वो इकोनॉमिक भी होगा या नहीं, क्योंकि ये बहुत अच्छी किस्म की मैग्नीज तो नहीं मिलती है पर मध्य मध्यम श्रेणी की है और वो भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर हम बात करते हैं झारखंड की। तो झारखंड में सिंहभूमि और धनबाद ये यहाँ पर आ, होता है मैग्नीज़, और कुछ मात्रा में गुमला और रांची के क्षेत्र में भी इसका खनन किया जाता है। उसके अतिरिक्त कुछ छोटे उत्पादक भी हैं जिसमें गोवा का हम नाम लेते हैं, और यहाँ पर भारत में एक मैग्नीज़ के उत्पादन की एक और स्पेशल बात यह है कि यहाँ पर उत्पादन कभी स्थिर नहीं रहता है, कभी ये बढ़ जाता है कभी घट जाता है, और इसकी कई इंडस्ट्रियल वजह होती है जिस वजह से इस प्रकार की चीज़ होती है, तो वो स्टडी इसका वो नहीं है, तो उसके आधार पर इसका उत्पादन किया जाता है। अब अगर हम इसकी मांग की बात करें तो जैसे जैसे हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज़ हैं, रोड्स हैं, सॉरी ट्रांसपोर्टेशन के साधन हैं, इवन रेजिडेंस के लिए स्टील की आवश्यकता है, तो जैसे जैसे मेटल का उपयोग बढ़ता जा रहा है वैसे ही इसकी मांग भी निरंतर बढ़ती जा रही है और लगभग इसका 60 परसेंट भाग भारत में ही उपयोग आ जाता है और बाकी भाग को यहाँ से निर्यात किया जाता है। तो आ, अगर निर्यात की हम बात करते हैं तो भारत का अंश बहुत कम है वर्ल्ड का जो इसका निर्यात है, और कच्चे मैंगनीज़ के रूप में इसको निर्यात किया जाता है। इसलिए इससे क्या होता है, हमें मुद्रा भी, विदेशी मुद्रा, फॉरेन फॉरेन करेंसी भी कम मात्रा में प्राप्त होती है। Japan, Britain, USA, Germany, Belgium, France, Czechoslovakia, Poland, ये प्रमुख देश हैं जहाँ से भारत मैंगनीज़ का निर्यात करता है, परंतु ये कच्चे मैंगनीज़ का निर्यात ही यहाँ पर किया जाता है और सबसे बड़ा निर्यात जो है वो जापान को किया जाता है और मोर देन फिफ्टी परसेंट हमारा जो निर्यात का भाग है हम जापान को ही भेजते हैं। और इस वाली ये जो है मैंगनीज़ है, इसके व्यापार में हमें थोड़ा कंपटीशन भी है और हमें ब्राज़ील, घाना, गैबॉन ये जो क्षेत्र हैं इनसे ज़्यादा हमें प्रतिस्पर्धा करनी पड़ती है और इसी प्र, प्रतिस्पर्धा के कारण इसका जो रेट है वो भी वर्ल्ड मार्केट में बहुत कंट्रोल्ड रहता है। तो मैंगनीज़ एक बहुत इम्पोर्टेंट धातु है, परंतु व्यापार की दृष्टि से देखें तो अभी भारत में इस बहुत ज़्यादा ये एक बहुत इम्पोर्टेंट हमारे निर्यात में हम इसको शामिल नहीं करते हैं, परंतु स्थानीय जितनी भी मेटल से रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ हैं।
जितनी भी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं, उन सब में इनका बड़ी मात्रा में मैंगनीज़ का उपयोग किया जाता है। तो व्यापारिक दृष्टि से अगर हम बात करें तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट मिनरल है, बहुत इम्पॉर्टेंट खनिज है। और अभी ऐसा भी सुनने में आया है कि अभी आ, जो इनका विभाग है वो और सर्वे करके और इसके नए क्षेत्रों को भी ढूँढने और वहाँ पर कार्य करने, वहाँ पर खनन करने की तैयारी कर रहा है। इसलिए हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में इसका उत्पादन भारत में बढ़ेगा। Thank you.